जुनौर से हैं सफी स्वागत है आपका मैडम नवस्टर सर मेरे इस पर अडियों मैं बहुत परहसान हूं मैंने अब तूपर भी करा फोल कट गई मेरे द्शारा ने बार वर्ग करता रही हूं मरा मैं नुक्ता तर आपको चार bold अवरत करते ता आपसे तक मेहार रही है आपने वह नुक्ता दो गैस का बता दिया था उसे पूछना उस लेजिस के लिए कभी गरम पर जा मैंने जब उनसे बताया तो बै कह रहीं कि यह पूछ ती कि जिस ओरतों को मंदब बच्चा रहता उनके लिए गैस का नश्वा तो बच्चे अप्पा महीं नचले उनके प्लास बताया उनके पीजिये संहसा उनके लिए सर एक संहसार दूसरा मेरा यह है मेरा सअसरसा दोगार जान की नचले तरवे में सिद्दे पार के भी आग बलती है डिसमेरी वो दविए कि जैसा बटाती श्रादी और यह नचल्ग टिखानी पड़ती है जँख इसे भी उ आपने बताई थी तर कुछ भी करिया भगवान नो मेरी वास्तोरी संजल जब टीवी से सनुमी मैं आपको और एक बच्ची गे किसी ने बताया कि हमारी बच्ची चोटी है साड़े साथ साल गी उनके जिसे खुजाते हैं तो निसान हो जाते हैं उनके बच्चे गया कुज आने के निसान सजढ साध साथ साल की बच्च की उत्र सवालिये है एक नसे भी होई है बुट नो 와 तो ऊसे ऩारे में दिक्कत हमारी बड़ी बैंक है। उनका भी नुक्सा बताईए आथर। यह मेरा नुक्सा जरूपताई है। हर एक मारी लड़की है, वो 24 गंटे-चिर पगड़ती लगती है। फिरमा दरद बताती है। फिरहत पगड़ती है। ट्रूपताई है। जरूपताई सोथा। ट्रूपताई है। बताई हमारे आपक लिगती हैं अनुक्सा अनुक्सा अठ्रची है। ठीके आप लिख लीज़े। देखे जो बच्ची सर पकड़ती है तो उसको कहें कि ऐसे बेटके ऐसे एक्सरसाइस करें रोजाना तीन मिनिट ठीक है इमांदारी से करें तीन मिनट करनी है चाएँ तीन बार में करें और ऐसे बखे ये पूरा यहां तक आजाता है ये भी तीन मिनिट है, वो सकता है दवा की ज़रूती नहीं पड़े और दवा की जरूत पड़े तो एक चुटकी िवाउंocol चिलगोजा रोजाना खाना है एक चुटकी गउनमे चिलगोजा कहा लें और अलसी में मिलाकर खाएं, अलसी आप जानते ही हूंगे السی کو ہلکα سا भून के पॉर्डर बना ले एक चुटकी गौनचल गोग जा एक चुटकी ये एक चमचमच अलसी यादा चमचमच में मिला कर और शेहद में मिला कर भी खा सकते हैं मलाई मिला कर भी खा सकते हैं ये बच्ची को देना शुरू करें और देखिए आपके जो पैर में जलन है उसके लिए आप कौन सिया ले रहे हैं इसमें वक्त बहुत लगता है छह साथ महीने तक ले शर्त यह है कि वेस्टन टॉयलेट ऐसा कुर्सी वाला टॉयलेट यूस करें और जाड़ू पहुचा भी ना करें वजन भी ना उठाएं है किसी को सुन होता है किसी को किचा होता है किसी को गांटे सी लगती है तो जिनके नस दभी भी है उनको भी गौंसिया आदा आदा गिराम खिलाएं उनको बहुत जल्दी फायदा ममकिन है आपको थोड़ा देर में होने वाला है फायदा और क्या साथ साल के एक बच्चा है खुजाने पर निशान हो जाते हैं? हाँ, उनको अलसी को हलका सा पून के और आदा चम्मच अलसी, आदा चुटकी खाने का सोड़ा, आदा चुटकी, एक चुटकी भी नहीं, छोड़ा बच्चा है, मिलाएं और उसमें शहद मिलाके, मिक्स करके, पूरे दिन में बस एक खु होना मुमकिन है. एक सवाल और था, हकीम सभी इनका, शायद प्रेगनेंट लेडी हैं, जिनको गैफ सारोल्टी बन रही है? हाँ, देखे, यह जो प्रेगनेंसी है, यहाँ पर, यह सब चीज़े होती हैं, तो एक तो, देखे, गाउं के पंसारियों के पास, वो मिलता है, सुका हुआ आलू खारा, तो जब भी इनको यह सब हो, गैस या इसिडिटी, या बेचेनी, या उन्टी सा लगे, तो एक या दो आलू खारे सुके मिलते हैं, वो कटे होते हैं, या फिर इमली, जो भी आसानी से मिल जाए, आलू खारा बहुत अच्छा है, तो यह देदिया करें, और वैसे तो इसी से फाइदा हो जाना चाहिए, फिर भी आपका फोन नहीं मिलता, आपको शिकायत रहती है, काट देते हैं, हलागे हम काटते नहीं, हमारे हाथ में नहीं होता फोन, इसका दूसरा डिपार्टमेंट है, तो वहां से आता है, वहीं से कटता है, तो पानिया का पॉडर एक चमच खाएं, और एक चुटकी खाने का नमक जैतून आता है, नमक जैतून, एक चुटकी, असली वाला लें, एक चुटकी, दो गिलास पानिया मिलाएं, और इसको पी लिया करें, पुरे दिन में एक बार, तो उनको फाइदा होना मुम्किन है, तो अगर गौंसिया धीरे-धीरे करके अराम देता है, तो कई बार तो पिशेंट को समझ में भी नहीं आपाता होगा कि अराम मिल रहा है, नहीं कि गौंसिया की अजीब तासीर है, क्योंकि हम लोग हजारों लाखों लोगों पर आजमा चुके हैं, मैं जाती तोर पर कभी लेता हूँ, कोई सब रोग मुझे भी हो सकते हैं, जो दूसरों को होते हैं, तो मैं तो दो चार खुराक लेता हूँ, मैं टिक हो जाता हूँ, लेकिन मैं मरीज से कहता हूँ, कि आपको साथ आठ दिन के बाद फाइदा शुरू होगा, और आपको दो चार महीने खाना होग ये और बात है कि मुझे मैं तो जैसी कोई रोग शुरू हुआ मैंने खाया और फॉरन ले लेता हूँ आप बहुत पुराने मरीज होते हैं तो मैं आप से कहता हूँ साथ आट दिन बाद फाइदा शुरू होता है वो भी दो सूरते हैं या तो दर्द कम होने लगता है या दवाके साथ ले गौंसिया और मैंने अपने जीवन में इतना अच्छा रो मैटेरियल नहीं देखा मेरी तगरीबन चालिस साला अनुभव है मुझे कि जो इस कदर फाइदा करता हो लेकिन फिर भी किसी को फाइदा नहों तो मैं जिम्मेदार नहीं ये भगवान ने एक अ और एतियात भी लाजिमत जो मैं बताता हूँ लेकिन ये जो क्योंकि कुदरती एक रौ मैटेरियल है एक गौंध है जो असली मिलना जरूरी जिसको फाइदा नहीं हो तो वो जी देखें कि नकली तो नहीं है उनके पास सच कर ले मेरी यूट्यूब पर कैसा होता है गौंस जाते हैं जो लोग भी हमारे वीवर्स हैं तो उसको लाइक सब्सक्राइब कर ले तो वो देखने कैसा होता है फेस्बुक पर भी मेरा यही पेज है हकीम सुलिमान खान और यूट्यूब पर भी वहां से आप सवाल भी कर सकते हैं आपको जवाबात भी दिये जा सकते हैं ब समझ जाएं कि यह कारी करम की जो कटिंग डाल देते हैं इसके तो सारे नुस्थ को उसी पर जाते हैं बाच्चीत आप से ही होती है जवाबात मेरे होते हैं लेकिन असली दवाएं लेंगे तो फाइदा होना मुम्किन है दिल्ली से हैं अशोग जी स्वागत है आपका हालो अशोग जी आप लाइंग पे हैं सर नमस्कार मेंटम जी नमस्कार सर मेंटम जी मैंने गौन बोरिंगा सफेद वाला और जयतून का सिर्का मगाया था थीक है सर अच्छा अच्छा कर लिजे अच्छा कर रहे हैं आप उसे ले रहे हैं फाइदा भी सुरू हो गया अच्छी चीज है ले लेवर के लिए और फैट से परेज निवर की कोई परेज़ हो उसी लेवर बढ़ गया हो लेवर जॉंडिस हो लेवर ठीक से काम निए करता हो तो आनिमल फैट से परेज करना चाहिए एनिमल फैट गी में भी होता है, मक्खन में भी होता है और डूद में भी होता है और मीट में भी होता है ये चर्बी एक ही सी होती है इन सब में मीट में भी और डूद में भी और गी में भी तो इस से परेश करें अच्छा वेजिटेबिल ऑइल इस्तेमाल कर सकते हैं और लग अपका वो सर आपने मुझे उचिका बताया था बोले होने के लिए अअ लगा पगुद्ट कर निहार मोग सर गने का जूच्छ कर पारा है तो उसके लावा कुछ ले से क्या है में बहुत अच्छा सवाल किया है बच्चा उन सर एक और एक और था सर हमको ना PCVD का प्रॉब्लम था तो आपने इसके लिए हमको अल्सी नमक जे तो खाने का सोड़ा बताया था हमारा दिक्टती है कि ना सर वेट में बिल्कुल कम ने हो तो वेट बढ़ता ही जा रहा है तो उसके प्रेट च्छाने थी तो उसके लिए प्रॉट के लिए डाइट कंट्रॉल जरूरी है जितनी आपकी खुराक है उससे आदी खुराक कर ले और बगेर दवा के भी आपका व मैं जब वेट कम करता हूं अपना तो कोई दवा नहीं लेता दवा तो मच्बूरी है तो मैं सुबह को एक प्याली दाल चब मस्से खा लेता ओन और दूपहर को एक फल कोई खाता हूं एक सेब या एक अम्रूत ये और शाम को खाना खाता हूं जो जितनी मेरी खुराक है उ पचास गिराम या सो गिराम कम हो जाता हूं. जतना चाहूं वजन कम कर लो यह डाइट कंट्रोल इसमें किसी दवा का दखल नहीं है, हाँ. पैदल भी चलता हूँ, एक गंटा, पानी भी पाँच गिलास पीता हूँ, गरम. यह बगएर दवा का इलाज है. और डाइट कंट्र और इतनी जरूरी है कि बगएर दवा के भी आप अच्छे हो सकते हैं और बच्चा देखो इसके लिए एक जीरे का सिरका भी आता है असली ले दो दो चमच दो तीन बार ले सकते हैं खाने से पहले खाने के बाद इससे भी वेट लोस के लिए बहुत फायदे बन थे और भी ब जिनको गन्य का जूस ना मिले तो गन्य का गुड आता है पीला पीला होता है आप तो बच्चे हैं पता नहीं जानते या नहीं जानते लेकिर पंसारी के हां मिलता है तो वो उस गुड से को पानी में खोल ले और गन्या जितना गन्य का जूस जितना मीठा होता है इतना जैक हधार बनाने के लिए उसमें नेवा भी निचोडज्ज असक्ते हैं तो उससे ले तो ये वही काम करेगा और जब गन्ना मिलने लगतर तो काफी फायदा होता थें जह उसमे मेरा आजमाय होई अप इस्तमाल कर सकतेजू